ये कोई पलायन नहीं है एक बात सुन लो चिंदवाडा में है कमलाजी तो ये तो आप लोग जो है ना जब तक संसनी खेज ब्रेकिंग निउस नहीं दोगे तो कौन देखेगा कौन चापेगा तो इसलिए ब्रेकिंग निउस के चक्कर मत रहो मेरी कल रात को कमलाजी से बाच साथे दस ग्यारा बजे हुई है वो चिंदवाडा में है और जिस व्यक्ति ने अपने राजनेतिक जीवन की शुरुवात नहरू गांदी परिवार के साथ उनके पीछे साथ में खड़े होकर उस समय लड़ी थी जब पूरी जंता पार्टी उसकेंद की सरकार इंद्रा जी को जेल भेज रही थी उस आदमी को आप कभी उम्मीद भी कर सकते हो कि ऐसा आदमी कभी कॉंग्रेस सोनिया गांदी जी के परिवार को छोड़के जाएगा इंद्रा जी के परिवार को छोड़के जाएगा आपको उम्मीद भी नहीं करना चाहिए बात ये है उनके पास ED है उनके पास IT है उनके पास CBI है उनके पास पैसा है उनके पास एलेक्शनल बांडोंड है जो डर जाए उसको डरा दो जो बिग जाए उसके खरीद लो ये जितने यहां बैठे ना ये टिकाव बैठे ये बिकाव लोग नहीं है यहां जो बिकाव है वो बिग गए बात साफ है देश के हर नागरिक को लोग तंत्र में भाग लिए लेने के लिए ये उसका अधिकार है कि वो जिसे चाहे वो वोट डाले वोट गुप्त हो और जहां उसकी मन्शाह है वहां जाए और उसकी गिंती होना चाहिए ये मेरा संवेदानिक अधिकार है अब टेक्नलोजी आई कांग्रेस पार्टी नहीं इवीए मशीन दूसरे देशों में भी इवीए मशीन आई लेकिन मुझे तो 2003 से इसमें भरोसा इसलिए नहीं है कि बटन दबाओ भी पावा जाई और वोट कहां गया पते नहीं पड़ता और वीवी पैट में तो अब और भी इसमारे में एक अब इश्वास पैदा होता है कि इसमें software जो डाला जाता है पहले तो one time programmable chip होती थी उसमें तो simple था कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन अब इसमें वीवी पैट मशीन में यूनिट में candidate का नाम और symbol आता है इसके लिए symbol loading यूनिट होता है और वो वीवी पैट मशीन यूनिट में डाला जाता है कब डेट और विड्रॉल के बाद अब उस software में क्या है यह किसी को नहीं मालूम हम लोगों को नहीं मालूम क्योंकि ऑपरेटर देता है कि उसको software अगर मंजूर करता है तो ठीक है नहीं तो software जो कहेगा वो डाले जाएगा उसके इसलिए मेरा वोट मेरा नहीं जा रहा है software जिसे भेजेगा उसका वोट जाएगा अब बात वहीं है कि हमको आप साथ सेकंड के लिए दर्शन क्यों कराते हो भई हमें तो हाथ में दे दो पहली बात हम तो बैलेट पेपर के पक्ष में है जर्मणी जैसे विक्सेत देश ने यह तया कर लिया कि इव य मशीन पर हमको वरोसा नहीं है और सुप्रीम कोट उतने के दिया बैलेट पेपर चुनाओ करा और बैलेट पेपर चुनाओ नहीं होना चीज़ा बहुत टाइम लगता है यह कहां कानुन में लिखा है कि चवदा टेबल पी एक एक राउंड होगा कर्मचारियों कमी है क्या आप चवदा के बज़ाए पचास टेबल लगा दीजे तीन सो से ज़्यादा बूत है नहीं छे घंटे में पूरी काउंटिंग हो जाएगी काउंटिंग में किती दे लगती है इसलिए हमको तो इस पर भरोसा नहीं है और अब तो एक ये एक जुगा भीवी पैट बनाई लिए लोगोंने कि बटन दबाया हमने कहीं दिखा कुछ और छपा कुछ इता आप लोगों ने खुद ने देखा होगा सोशल मीडिया पर वारेल हो चुका है तो हमको हमारे वीवी पैट स्लिप के दर्शन मत कराईए वीवी पैट स्लिप हमें हाथ में दे दीजे और हम उसे दब्बे में डाल देंगे पहली मांग हमारी यह है यह और यह 2018 में AICC के पुलिटिकल रेजोलुशन में कॉंग्रेस पार्टी यह यह प्रस्ताव कर चुकी है कि हमें इवीव मशीन पर भरोसा नहीं है आपका विवस्ता जो है ECI यह बैलेट पर प्रीज करना है यह दो हजार बारा के बाद से जबसे बीवी पैट मशीन आई है चुनाव प्रक्रिया में मोदी जी और उनके जो जो क्लोज ग्रूप है वो अति विश्वास में है चुदा में कहा भाजपाप को बहुमत मिलेगा बहुमत होता है दोजार बहुत्तर पे उनको मिले दोसो चौरासी दोसो बहुत्तर उसकी बाद दोजार उननीस में उनका तीन सो पार तो मिले तीन सो तीन इतने बड़े देश में जहां नब्वे करोड ज्यादा मत दाता हो इतना निर्ने कैसे मतलब इतना भविश्वानी कैसे हो सकती है अब मेरे पास दो उधारन है एक बेरसिया में 17 नवंबर को चुना हुआ 19 नवंबर को एक व्यक्तिय ने अपने फेस्बुक पे डाल दिया कि भाजपा को इतने वोट मिलेंगे कॉंग्रेस को इतने वोट मिलेंगे और भाजपा इतने वोट से जीतेगी कब 19 नवंबर को चुनाओ के दो दिन बाद और नतीज़ आया तो वो का वो ही आया इसी प्रकार नागदा में जो उन्होंने काउंटिंग के दो दिन पहले दिसंबर एक को जो नतीज़ डाल दिया वो का वो ही आया एक परसंट भी इधर उधर नहीं था तो यह सारी बाते हैं इस पर हम एक ही बात मांग हमने पूरे देश के सिविल सुसाइटी के बड़े-बड़े जजज़ डिटायर जज़ज आएस, आईपीएस, आएफस, प्रोफिसर्स, कॉंप्यूटर साइंस के प्रोफिसर्स इन सब ने कुछ प्रशन पूछे तो नावायोग से हमें बता दीजे कि इस पर इंटरनेट कनेक्ट होता है के नहीं होता है इसका जवाब देते हैं हमने पूछा किसाफ सॉफ्ट्वेर डालता कौन है? सॉफ्ट्वेर बनाया किसने है? ये सारे प्रशनों का कोई जवाब नहीं देते हैं आज पूरे विश में किवल पांच देश हैं जहांकि EVM मशीन का उप्योग हो रहा है जिसमें भारत, नाइजेरिया, वेनिजूला, नेपाल और ऑस्ट्र इसलिया में सॉफ्ट्वेर को जोने उजवार्गर कर दिया, भाई देख लो इसको देखना है, तो हमारा तो ये प्रश्टमत है, इस देश के लोगतंत्र को यदि बचाना है, तो हमें EVM से वोटिंग नहीं चाहिए, बैलेट पेपर चाहिए, और अगर सरकार को, चुनाव आयोग को, EVM से इतना ही प्रेम है, तो आप हमें वीवी पैट स्लिप डब्बे में न गिरा के हमारे हाथ में दे दो, हम मत पेटी में अलग से डाल देंगे, अब चुनाव आयोग इसके बारे में हम से मिलने के तयार नहीं है, 28 इंडिया अलाइंस की पा टाइम नहीं दिया है, क्या है निक्षपक्षता से काम करता है, ECI करनाटक चुनाव में खुले आम, प्रधान मंत्री कह रहे हैं, बजर्ण बल्दी का नाम, नो और बटन दबाओ, यह तो कोड अफ कंड़क के खिलाफ है के नहीं है, डिप्रेजनेशन आप पीपल्स जुर्म है के नहीं है, उन पर कारवाई क्यों नहीं होती है, इसी के साथ साथ सुप्रीम कोट के मुख्य नाइक के चीफ जस्टिस अफ इंडिया, उन्होंने सुझाव दिया, सुप्रीम कोट ने, कि इलेक्षन कमिशन के सदस्यों का चयन, जो कमिटी है, उसमें एक व्यक् चीफ जस्टिस अफ इंडिया भी उसके अंदर होना चाहिए, और चीफ जस्टिस अफ इंडिया का प्रिस्ता भेजा गया, सरकार ने उसे नामंजूर करके प्रधान मंत्री की के द्वारा मनोनीत एक और मंत्री उसमें रख दिया, तो ये तो निश्पक्षता की निशानी नहीं है, खुले आम पक्षपात हो रहा है, अब मालूम पड़ा है कि जो कंपनी ये बिया मनाती है, उसके इंडिपेंड डारेक्टर में भारती जन्ता पार्टी के चार नेता है, ये तो मदर्व डिमॉक्राशी जिसे कहा जाता है, उसके साथ तो मजाक है के नहीं है, ये देखिए मैंने ओ नीखराजी ने नर्मदा परिख्रमा की है, तीन बिंदू है जिस पर की हमें नर्मदा जी का जो स्वरूप है, उस पे हमें चिंता है, नमबर एक, वनों की कटाई, और जो स्विज के नाले उसमें शामिल होते हैं, इन्वाइर्मेंट इकलोजिकल एक इशू ये है, दूसरा इशू है कि रेत खनन से कितना नुकसान हो रहा है, दो, तीसरा है बड़े बांदों से, नर्बदा जी के बहाव में जो फर्ख पड़ा है, उसका क्या असर होगा, नर्बदा जी के सुरूप को, और बांद से डूबे हुए परिवारों के लिए, जो नियम, कानून और वादे हैं, वो पूरे हुए के नहीं हुए, तीन बिंदू हैं जिन पर की हम लोग वर्ख करना चाहते हैं, और मैं इस हमारा जो ट्रस्ट है, उस पर निकरा जी हमारे डारेक्टर है, हम लोग इन तीन बिंदूओं पर उस पर जाज कराना चाहते हैं, मा नर्मदा जी हमारे लिए जीमंदाईनी है और उसके लिए घोशना करना बंद करिए काम करके दिखाईए अरे ये तो मालवा के हैं शिवराज सिंजी ने अठरा साल किस उनके कारेकाल में क्या किया जरह बता दे सबसे जादा रेत का दोहन उनी के गाउं में होता है तो इसलिए हमारे लिए ये चिंता का विश्य है इस पर हम लोग नेमत रूप से काम करते रहें आगे भी करेंगे दिख्विजे सिंग का निरने पार्टी करती दिख्विजे सिंग खुद नहीं करते मैं राजसवा में हूँ धाई साल मेरे सापास और है इसलिए मुझे लड़ने के आवश्यक्ता नहीं है गड़बंदन के अलग है इस्टेट को लोग अलग अपनी बाते कर रहें कुछ ऐसा कुछ नहीं है जो गड़बंदन के पार्टियां है में सब भारती जन्ता पार्टि के E.D. IT. C.B.I. के हत्यार से तरस्ट है और वो सब मोदी जी के खिलाफ है इसलिए हमारा राज्य चुनाओं में आमना सामना होता है लेकिन लोग सबा चुनाओं में हम लोग मिलके चुनाओ लड़ेंगे अभी शीट शेरें की बात भी बात थो रही चर्चा चल रही है बाएंडला लगबग 90 प्रतिशत सीटों पर हमारा समझता हो जाएगा देखी हमारा एजेंडा साफ है गरीब की मदद वा अंचित जो डिप्रेस्ट क्लासेज ने डिप्राइट क्लासेज हैं अनुसु जाती जन जाती पिछड़ावर किसान मजदूर गरीब इसके पक्ष में कांग्रिस हमेशत लड़ाई लड़ती आई है भारती समिधान की सुरक्षा भारती समिधान का पालन हो हमारी लड़ाई वो है हमारी लड़ाई मोधी जी से नहीं है हमारी लड़ाई विचारधारा की लड़ाई है